हलो फ्रेंट सत्य श्टडई जंक्सर भी आपका स्वागत थे और आज मैं आपके लिए वीडियो लेकर आए हूं जज और मजेस्टेट में क्या होता है अंतर इतना होता है पावर तो चलिए जानते हैं जज और मजेस्टेट में अंतर न्याइ व magistrate दोनों अलग-अलग होते हैं तो चली जानते हैं जज और magistrate में क्या होता है अंतर और दोनों में किसकी पावर जाएदा होती है magistrate के लेवल में भी कई अस्तर होते हैं इनमें जो सबसे उपर का पद होता है वो होता है C.J.M यानि Chief Judicial Magistrate एक जिले में एक C.J.M होता है जिला Magistrate का मुक कार सामान पर सासन का निरिछन करना भूमी राजस्व वसुलना और जिले में कानून बैवस्था को बनाए रखना है या राजस्व संगठनों का परमुक होता है या भूमी के पंजीकरन जोते गए खेतों के बिभाजन बिवादों के निप्टारे दिवालिया जागीरों के परवंधन किसानों को रिंदेने और सूखा रहत के लिए भी जिमिदार होते हैं कोई भी छात्र लॉग की डिग्री लेने के बाद सिधे PCSJ यानि प्रोवेंसियल सिविल सर्विस जूड़िसियल के एकजाम में पास होकर मजिस्टेट बन सकता है कोई भी नयाईक मजिस्टेट मिर्तु दंड और आजीवन करावास नहीं दे सकता है ए ऐसा दंड नहीं दे सकते जो साथ साल से जादा की करावास की अवधिका है जीले के जज उच नयाले द्वारा नियूत किये जाते हैं एहत्य, चोڑी, डखेती, पिक-पॉकेटिंग और ऐसे अनमामलों से संबंधित मामलों की सुनवाई कर सकते हैं सत्र नयायधिस या अत्रिक्त सत्र नयायधिस कानून द्वारा अधिकृत किसी भी सजा को पारित कर सकते हैं जीला जज की नियुकती उच नियाले द्वारक की जाती है समिंधान के अनुसर भारतिय नियाय वैवस्था में थ्री लियर कोट सिस्टम है जीला जज बनने के लिए आपके पास लौ में असनातक की डिगरी होनी आवस्यक है इसके साथ ही आपके पास आवकालत करने का स्तात वर्स का अनुभव होना जरूरी है आपको ए भी इच्छा होगी कि उनको सैलरी कितनी मिलते हैं तो मैं आपको बता दू कि जज की सैलरी शुरुआती में 56,100 रुपीज होता है और 9,537 रुपीज महंगाई भत्ता 70,000 रुपे सकल वेतन सिवील जज का वार्सिक वेतन 65,000 र बता है और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें मिलते हैं नेक्ट वीडियो में तब तक लिए भाइबर